Hi everyone, welcome back to GEEKS IDEA, a channel of learning and imparting knowledge. हमने क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का time and distance topics start किया था। इसका पहला लेक्चर हमने अपलोड किया है, जिसमें हमने speed equal to distance upon time का यूज करके बहुत सारे क्वेश्चंस किए थे, राइट right? और मैंने उसमें आपको ये बोला था कि एक टॉपिक, एक कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आपको वन किलोमीटर पर आवर या किलोमीटर पर आवर में स्पीड दी गई होगी, आप इसको मीटर पर सेकंड में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। सिमिलरली अगर आपको मीटर पर सेकंड में दिया गया होगा तो आप इसको कैसे किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट कर सकते हो। अब इसी से रिलेटेड और कुछ क्वेश्चन आज हम करेंगे जिससे आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बहुत ज्यादा बढ़ेगी और आप फिर कोई भी टाइप के क्वेश्चन कर सकते हो। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, आपके फायदे के लिए ये वीडियोस बनाए जाते हैं। सो आपको भी आ, हक पहुँचता है कि आप मोटिवेट करें, आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ओके, सो ताकि बहुत सारे लोगों को फायदा हो। सो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है आज? A train covers a distance between station A and B in 45 minutes. यहाँ पे A है स्टेशन A, यहाँ पे स्टेशन B है। ट्रेन जब चलती है तो 45 मिनट लगते हैं। स्पीड का कुछ पता नहीं, हम एज्यूम करेंगे स्पीड थी S1। सो, दूसरे केस में क्या है, if the speed of train is reduced by 5 kilometre per hour, पहले स्पीड थी S1, अब हम स्पीड रखेंगे S1 माइनस फाइव, क्योंकि 5 किलोमीटर पहले से कम कर रहे हैं, तो उस टाइम टाइम कितना लगता है, 48 मिनट्स। कॉमन सेंस की बात है, स्पीड ज्यादा होगी टाइम कम लगेगा, स्पीड कम होगी टाइम ज्यादा लगेगा। अगर आप यहाँ एक मैथमेटिकली भी देखना चाहोगे, you can see there is inverse relation between speed and inverse relation between speed and time. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब अगर टाइम बढ़ेगा, टाइम ज्यादा होगा, स्पीड कम होगी। अप एरो का मतलब टाइम अगर बढ़ाएँगे स्पीड कम होगी, और अगर हम टाइम को घटाएँगे तो स्पीड बढ़ती जाएगी, क्योंकि स्पीड जब बढ़ेगी तो टाइम कम लग जाएगा। यहाँ पे एक, एक आम स्टूडेंट की तरफ, एक छोटे बच्चे की तरफ आपको मैं समझाना चाहूँगा इस एग्जाम्पल से। एट बाई वन हो गया एट, एट बाई टू हो गया फोर, एट बाई फोर हो गया टू, एट बाई एट हो गया वन। जैसे ही मैं डिनोमिनेटर को बढ़ा रहा हूं तो वैल्यू कम होती जा रही है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जैसे ही मैं डिनोमिनेटर को बढ़ा रहा हूं वैल्यू कम होती जा रही है। इसी तरह अगर टी डिनोमिनेटर में है, मैं अगर टाइम को बढ़ाते रहूँगा, टाइम को बढ़ाते रहूँगा, दैट मीन स्पीड कम होती जा रही है। ये होती है इनवर्स रिलेशन। होप आपको ये समझ आ, आ गया होगा। सो, हमें पता है स्पीड इक्वल टू distance बटा टाइम। हमें क्या निकालनी है? हमें निकालनी है डिस्टेंस। डिस्टेंस किसके बराबर आएगा? स्पीड इनटू टाइम। हमें टाइम के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है, स्पीड के बारे में भी कुछ इंफॉर्मेशन, तो इसको यूज करते हैं। पहले केस में क्या है, केस नंबर वन क्या है?
केस नंबर वन में डिस्टेंस किसके बराबर निकलेगी? स्पीड इंटू टाइम। स्पीड क्या रखी हमने? एस वन। टाइम कितना है? 45 मिनट्स। अगर हम घंटे में भी कन्वर्ट करना चाहेंगे, घंटे में कैसे कन्वर्ट करेंगे? 45 डिवाइड बाई 60, ये बन जाएगा थ्री बाई फोर। इसी तरह केस टू, अगर आप केस टू में ले, ले जाओगे तो इस टाइम स्पीड कम हो गई। जब स्पीड कम हो गई इसका मतलब कॉमन सेंस की बात है टाइम कम ज्यादा लगेगा। जब टाइम ज्यादा लगेगा वो कितना है? 48 दिया हुआ है, लेकिन हमें पता है ए टू बी ट्रेन सिर्फ चल गई ए टू बी, यानी कि पहले केस में भी ए टू बी डिस्टेंस है, दूसरे केस में भी ए टू बी डिस्टेंस है। दैट मीन्स डिस्टेंस सेम रहेगी। जब डिस्टेंस सेम रहेगी दैट मीन्स हम इन दो इक्वेशंस को इक्वेट कर सकते हैं, क्योंकि वन साइड दोनों का, फॉर एग्जांपल अगर आपको x इक्वल टू टू है, y इक्वल टू टू, इसका मतलब कॉमन सेंस है x इक्वल टू वाई, यही यहाँ पे करेंगे हम। सो हम लिखेंगे S one into forty five equal to S one minus five into forty eight. इसको सॉल्व करके हमें निकलेगा forty five S one equal to forty eight S one minus five into forty eight. ऐसे एग्जामिनेशन में आपको मल्टीपल करने की कोई जरूरत नहीं है। सो, मैं क्या करूंगा, मैंने आपको बताया था अगर मैं यहाँ से इसको प्लस जीरो करूंगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर मैंने आपको बताया था प्लस के इस साइड प्लस होगा, इस साइड वो माइनस बनेगा, माइनस होगा इस साइड वो प्लस बनेगा, मल्टीप्लिकेशन होगा डिवीजन बन जाएगा, डिवीजन होगा तो मल्टीप्लिकेशन बन जाएगा। तो मैं क्या करूंगा, ये जो minus five into forty eight है इसको मैं इस तरफ ले आऊंगा, ये बन जाएगा plus five into forty eight equal to forty eight S one. यहाँ पे forty five S one zero के साथ क्या है प्लस, जब मैं इसको इस साइड ले आऊंगा ये बन जाएगा minus forty five S one. So इसका फोर्टी एट में से फोर्टी फाइव गया, वो क्या हो जाएगा फाइव इंटू फोर्टी एट किसके बराबर आएगा, ये आएगा थ्री इंटू एस वन। इसका मतलब एस वन किसके बराबर आएगा, five into forty eight divided by three, three one जा थ्री सिक्सटीन जा फोर्टी एट, फाइव इंटू सिक्सटीन हो गया एट्टी। दैट मीन स्पीड क्या आ गई, एस वन का वैल्यू क्या आ गया हमें एट्टी। सो आई होप आपको ये समझ आया होगा, लेकिन हमें डिस्टेंस निकालनी है। सो, जब एस वन का वैल्यू आ गया हमें एट्टी, वैल्यूज किसमें है, सो एट्टी किलोमीटर पर आवर आया। सो हम क्या निकाल, हमें क्या निकालनी है, uh, हमें निकालनी है डिस्टेंस, राइट। अब हमें पता है पहले केस में टाइम कितना है, पहले केस में टाइम है 45। जब मैं इसको कन्वर्ट करूंगा किसमें, घंटों में, तो डिवाइड बाई 60 हो जाएगा, वो हो जाएगा three by four. So distance is equal to S one into T, S one का वैल्यू है eighty into three by four, four one जा फोर ट्वेंटी, ट्वेंटी टू थ्री हो गया sixty kilometre, right. So I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। अगर आप दूसरे केस में अभी देखोगे तो आपको क्या आएगा, एस वन माइनस फाइव, यानी कि एट्टी माइनस फाइव यानी कि सेवेंटी फाइव, यानी कि पांच का वैल्यू पाँच किलोमीटर की डिफरेंस है यहाँ पे। तो ये था बच्चों वाला थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट। अब मैं आपको एक ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट बताता हूँ कैसे आप इनको जल्दी कर सकते हो। ये सब लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये मुझे ये आपको समझाने के लिए था कि एक्चुअल में क्या हो रहा है। सो प्रपोर्शन, रेशियो प्रपोर्शन का लेक्चर आपने प्लीज प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पे देख लीजिए, कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएँगे। ये सिलेबस में भी है और आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा बहुत सारे क्वेश्चंस करने में। Not only in ratio proportion but profit loss, average, percentage, उनमें भी रेशियो प्रपोर्शन वैल्यू आता है। मैंने आपको बताया स्पीड और टाइम के बीच कौन सी रिलेशन है, इनवर्स रिलेशन। दैट मीन्स अगर एक को बढ़ाएँगे दूसरा कम हो जाएगा, राइट। टाइम को बढ़ाएँगे स्पीड कम होगी, या स्पीड जब बढ़ाएँगे टाइम कम होगा, स्पीड जब कम होगी टाइम ज्यादा लगेगा, राइट। सो <clears throat> अब अगर हमें स्पीड का रेशो दिया गया होगा S one is to S two, for example इसका वैल्यू है वन इज टू टू। अगर हमें T one is to T two निकालना होगा सो वो किसके बराबर आएगा, two one, two is to one, two is to one. Simple सी बात है, क्योंकि ये आपको ऐसे समझ आएगा। अगर एस वन है ये होगा D one by T one, अगर एस टू है ये होगा D two by T two, distance upon time. So अगर मैं S one by S two निकालूँगा वो किसके बराबर आएगा, D one by T one divided by D two by T two. अब मुझे पता है इस डिवीजन को अगर मैं क्रॉस बनाऊँगा यानी कि मल्टीप्लिकेशन बनाऊँगा, ये क्या बन जाएगा, डी, ये हो जाएगा T two by D two. इसका मतलब डी वन डी वन अगर <clears throat> distance सेम होगी, जैसे कि इस केस में distance सेम थी, सो ये डी और ये डी कट जाएगा, सो वैल्यू क्या आएगा, that means S one by S two का वैल्यू किसके बराबर आता है, T two by T one के बराबर, राइट। यानी कि उल्टा हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे रिवर्स हो रहा है। सो आपको यहाँ पे सिंपली याद रखना है, अगर मल्टीप्लिकेशन में होगा, अगर d का रेशियो निकालोगे यानी कि S one is to S two होगा वन इज टू टू, तो आप D one is to D two का रेशियो निकाल सकते हो, ये भी वन इज टू टू ही होगा क्योंकि ये न्यूमरेटर में है, यहाँ पे टी डिनोमिनेटर में होता है तो यहाँ पे रिवर्स आ जाएगा। सो ये बात आपको याद रखनी है, ये आपको रेशियो प्रोपोर्शन का लेक्चर अच्छे से समझ, जब इनवर्स रिलेशन होगी तो वैल्यू का रिवर्स हो जाता है। तो आपको क्या, अगर आपके पास S one is to S two होगा, for example three is to four, so T one is to T two किसके बराबर आएगा, फोर इज टू थ्री। बस ये आपको याद रखना है। सिमिलरली अगर आपको T one is to T two दिया गया होगा, for example four is to five, आप S one is to S two किसके बराबर निकालोगे, फाइव इज टू फोर, क्योंकि रिलेशन किसके बीच हम निकाल रहे हैं, स्पीड एंड टाइम के बीच। हमें देखना है इनके बीच कौन सी रिलेशन है। जब इनवर्स रिलेशन होगी तो वैल्यू भी इनवर्स होंगे, और अगर डायरेक्ट रिलेशन होगी, फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर distance बढ़ाएँगे स्पीड बढ़ेगी, और अगर यहाँ पे DISTANCE को कम करेंगे तो स्पीड भी कम हो जाएगी राइट सो, ये हम ऐसे लिख सकते हैं। इस तरह से अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है यानी कि फॉर एग्जांपल हम लिखते हैं force is equal to mass into acceleration so यहाँ पे फोर्स और एक्सेलरेशन की क्या है? डायरेक्ट रिलेशन तो यहाँ पे अगर एफ़ बढ़ेगा ए भी बढ़ेगा इसी तरह अगर इनवर्स में होगा तो रिवर्स हो जाता है। ये आपको याद रखना है। अब हम इसी का यूज़ यहाँ पे करेंगे और आप ये याद रख सकते हो इन क्वेश्चंस में। सो, आपको क्या दिया हुआ है? आपको दिया हुआ है T one is to T two पहले केस में 45 मिनट लगते हैं दूसरे केस में 48 मिनट लगते हैं। तो इसके हम S one is to S two निकालेंगे। मैंने आपको सिंपली बोला अगर जो दिया गया होगा स्पीड और टाइम के बीच कौन सी रिलेशन है? इनवर्स राइट यानी कि speed is inversely proportional to time right so ये आ जाएगा 48 is to 45 बस ये आपको निकालना है। उसके बाद आपको देखना है रेशियो में इनके बीच की क्या रिलेशन है। यानी कि अगर ये S1 है, ये <clears throat> S2 है, इनके बीच कितनी डिफरेंस है? लेकिन ये किसमें डिफरेंस है? रेशियो में। तो रेशियो में डिफरेंस है थ्री की। इस इससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको यहाँ पे समझाना चाहूँगा। अच्छे से समझना बहुत ही ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है और आपको ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मंद फ़ायदा देगा बहुत सारे क्वेश्चंस को। Not only in this case ये बहुत सारे चीज़ों में आपको मदद करेगा कि किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास टेन रुपीज़ है और मेरे दोस्त ये मी एंड मेरे दोस्त के पास ट्वेंटी रुपीज़ है, ये मेरा फ्रेंड है। सो, अगर मैं रेशो निकालूँगा मेरे पैसे का और मेरे दोस्त के पैसे का वो क्या आएगा? वो आएगा one is to two. So one is to two ratio है ये एक अलग चीज़ है। लेकिन अगर मैं असल में देखूँगा मेरे पास टेन रुपीज़ है मेरे दोस्त के पास ट्वेंटी रुपीज़ है। सो एक्चुअल में कितने की डिफरेंस है हमारे एक्चुअल लाइफ में? यानी कि मेरे मेरे दोस्त से दस रुपीज़ कम है यानी कि एक्चुअल में डिफरेंस कितनी है? टेन की। लेकिन रेशियो में मैं जब देख रहा हूँ रेशियो कितना है? One is to two ratio में डिफरेंस कितनी है? वन की। सो दैट मीन्स रेशियो का जो वन है वो एक्चुअल में किसके बराबर है? टेन के बराबर। अब अगर मुझे रेशियो का टू देखना होगा वो किसके बराबर आएगा? वो आएगा ट्वेंटी के बराबर क्योंकि जब वन रेशियो का वन टेन के बराबर है टू ट्वेंटी के बराबर होगा। तो ये मेरा वैल्यू आएगा मेरे पास टेन है मेरे दोस्त के पास ट्वेंटी रुपीज है। इस तरह से क्वेश्चन किया जाता है। अब मैंने क्या देखा रेशियो में डिफरेंस कितने की है? तीन की। लेकिन ये किसकी डिफरेंस है? स्पीड के रेशियोज की। अब मैं देखूँगा एक्चुअल में स्पीड्स में कितनी डिफरेंस है। पहले बोला गया अगर मैं स्पीड S1 से चलता तो 45 मिनट लगते। लेकिन अगर मैंने इस स्पीड से पाँच कम किया, यानी कि स्पीड से पाँच कम किया S1 one minus five रखा तो कितना टाइम लगेगा? 48 मिनट्स। सो S1 और S2 यानी कि दूसरी स्पीड में कितनी डिफरेंस है? पाँच की डिफरेंस। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे 40 है, यहाँ पे 40 माइनस फाइव है, यानी कि 35। सो एज पर क्वेश्चन डिफरेंस कितनी है स्पीड्स में? पाँच। इसका मतलब रेशो का जो वैल्यू है तीन, वो एक्चुअल में कितना है? पाँच। सो रेशो का जो वन है उसका वैल्यू निकालना होता है ऐसे क्वेश्चंस में, वो हो जाएगा फाइव बाई थ्री। बस इतना करना है आपको। अब आप स्पीड्स निकाल सकते हो। सो रेशियो में स्पीड वन क्या है? रेशियो में स्पीड है 48, लेकिन मुझे एक्चुअल वैल्यू निकालना है। एक रेशियो का वैल्यू है फाइव बाई थ्री, तो फोर्टी एट रेशियोज का वैल्यू किसके बराबर आएगा? थ्री वन जा थ्री सिक्सटीन जा, ये हो जाएगा एट्टी। जब आपको स्पीड वन निकल गई, अब आप DISTANCE निकाल सकते हो S one into T. So S one किसके बराबर आ गया? एट्टी। लेकिन टाइम मुझे इस टाइम किसमें निकालना है? आवर्स में, क्योंकि ऑप्शन में वैल्यू है किलोमीटर। जब किलोमीटर में दिया गया होगा तो टाइम किसमें निकालना है? टाइम निकालना है आवर्स में, मिनट में नहीं। सो 45 मिनट का मतलब क्या है? 45 बाई सिक्सटी यानी कि three by four hour. So 80 multiplied by three by four, four one जा फोर ट्वेंटी जा ट्वेंटी इंटू थ्री हो गया सिक्सटी किलोमीटर। अब आप देखो ये कितना आसान है, खाली चार स्टेप करने हैं यहाँ पे। जो मैं ये वाला समझा रहा था, ये, ये मैं आपको समझा रहा था, इसको इसलिए थोड़ा बहुत टाइम लग गया। सो एक्चुअल में आपको क्या करना है, एक्चुअल में आपको सब कुछ दिया हुआ है, आप सिंपली ये लिखोगे T one is to T two forty five into forty eight. आपको अब S one is to S two आराम से निकलेगा forty eight is to forty five. इनके बीच की डिफरेंस कितनी है? रेशो तीन में, और एज पर क्वेश्चन वो कितनी डिफरेंस है? पाँच की। सो रेशो वन की डिफरेंस कितनी है? फाइव बाई थ्री। फिर आप इसका वैल्यू निकालोगे, इसका वैल्यू एक्चुअल में निकालोगे, क्योंकि ये रेशो, अगर मेरे दोस्त और मेरे पैसे का रेशो वन इज टू टू है, इसका मतलब थोड़ी है मेरे पास सिर्फ वन रुपीज है और टू रुपीज है। सो मेरे पास एक्चुअल में जब एक रेशो का वैल्यू टेन आया तो मैं इसको मल्टीप्लाई टेन करूँगा, इसको भी मल्टीप्लाई टेन करूँगा। सो एक रेशो का वैल्यू जो फाइव बाई थ्री आए, थ्री आया, इसका मतलब फोर्टी एट रेशो को भी फाइव बाई थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा, फोर्टी फाइव को भी three five by three, five by three से मल्टीप्लाई करूँगा। थ्री वन जा थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव फिफ्टीन इंटू फाइव हो गया सेवेंटी फाइव, यहाँ पे आ गया एट्टी। देखो पाँच किलोमीटर पर आवर की डिफरेंस है दोनों में, राइट। सो आप यहाँ पे निकाल सकते हो। सो अगर आप यहाँ पे देखोगे भी, स्पीड है सेवेंटी फाइव, स्पीड है सेवेंटी फाइव, टाइम कितना लगा फोर्टी एट मिनट। फोर्टी एट मिनट का मतलब क्या है? फोर्टी एट मिनट का मतलब है four by five hour. So four by five one जा फाइव फिफ्टीन जा फिफ्टीन इंटू फोर हो गया सिक्सटी। यहाँ से भी सिक्सटी किलोमीटर निकला और एट्टी का स्पीड यूज कर भी हमें सिक्सटी निकला। आई होप आपको ये बहुत ही फायदेमंद लग जाएगा। अब हम यही यूज करेंगे, बाकी वो एस वन इंटू टी तो आपको आएगा ही, एस वन इंटू टी तो आएगा ही, ये इक्वेशन आपको यूज करनी आएगी। सो, अब मैं करूँगा यूज सिर्फ ये रेशो वाला, ताकि आपके क्वेश्चन बहुत ही जल्दी अब देखो, यहाँ पे क्या है, आपको दिया गया है speed of A and speed of B इसका रेशियो क्या है? थ्री इज टू फोर तो T A is to T B क्या निकलेगा? इसका reverse four is to three simple अब कुछ करना ही नहीं है। सो, इनके बीच की डिफरेंस क्या है? रेशियो में ए की डिफरेंस है इनमें। तो लेकिन यहाँ पे बोल रहा है A takes twenty minutes more than B that means अगर ए ट्वेंटी लेता है बी कितना लेगा? बी लेता है उससे बीस मिनट ज़्यादा। बी लेता है उससे बीस मिनट ज़्यादा right so S one is to S B है थ्री इज टू फोर इसका मतलब T A is to T B आएगा फोर इज टू थ्री जो कि रेशियो में डिफरेंस है वन की। लेकिन वो डिफरेंस किसके बराबर है? ट्वेंटी को, क्योंकि ए बी से कितना, अगर A for example T of A is equal to T of B is equal to for example X T of A कितना निकलेगा? एक्स प्लस ट्वेंटी क्योंकि बीस मिनट ज़्यादा लेता है वो बी से। So T A minus T B किसके बराबर आएगा? X plus twenty minus X यानी कि बीस की डिफरेंस है। वही यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ। यानी कि रेशियो में डिफरेंस है एक की, लेकिन एक्चुअल में वो डिफरेंस कितने की है? ट्वेंटी मिनट्स की। ट्वेंटी मिनट्स को आपको अगर घंटों में कन्वर्ट करना होगा तो आप लिखोगे वन बाई थ्री। सो अब मैं यहाँ पे देखूँगा, लेकिन यहाँ पे टाइम कितना लगता है? चार। टाइम कितना लगता है? चार। सो मैं इस चार को किसमें कन्वर्ट करूँगा? चार मल्टीप्लाइड बाई ट्वेंटी, ये हो गए एट्टी। मैंने ट्वेंटी लिखा, इसका मतलब ये मिनट्स निकलेंगे, ये मिनट्स निकलेंगे। ये है ए की, ए का टाइम। तो बी को कितना टाइम लगेगा? बी इंटू ट्वेंटी, यानी कि सिक्सटी मिनट्स। अब आप देखो खुद ही डिफरेंस, इसको 80 मिनट लगते हैं, इसको 60 मिनट लगते हैं, यानी कि इसको एक घंटा लगता है, इसको कितना लगता है? एक घंटा बीस मिनट, क्योंकि 60 प्लस ट्वेंटी का मतलब है 80 मिनट, 60 का मतलब है वन घंटा और 20 का मतलब है 20 मिनट, सो 20 मिनट की डिफरेंस है। इस तरह से आप क्वेश्चन कर सकते हो, बहुत ही इजी क्वेश्चन है रेशियो का यूज करके, और इतनी जल्दी से आसानी से हो जाएँगे। अब क्वेश्चन देखो, जबरदस्त क्वेश्चन है, आप इसको दो तरीकों से, दो तरीकों से कर सकते हो। पहला मैं आपको बताना चाहूँगा ताकि किसी को कभी कोई प्रॉब्लम ना आ जाए क्वेश्चन करने में। सो, क्या बताया गया है, ट्रेन है, फॉर एग्जाम्पल ट्रेन जा रही है अपनी डेस्टिनेशन के लिए। फॉर एग्जाम्पल ट्रेन को निकलना था दस बजे, ट्रेन को निकलना था दस बजे और इसकी स्पीड थी, अगर ये टाइम पे निकलती तो ये स्पीड एस वन से चलती और इसको जितना भी टाइम लगता है, फॉर एग्जाम्पल इसको टाइम लगता है टी वन, इसको टाइम लगता है टी वन। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो गई, ये ट्रेन थोड़ी लेट हो गई, ये ट्रेन थोड़ी लेट हो गई। कितना लेट हो गई? तीस मिनट। इसका मतलब आधा घंटा लेट हो गई। ये कितने बजे निकल गई? साढ़े दस। इसको निकलना था दस बजे, ये कितने बजे निकल गई? साढ़े दस। लेकिन जब साढ़े दस निकल गई, लेट हो गई, तो इसको लेट भी पहुंचेगी, राइट? लेट भी तो पहुंचेगी नहीं, ऐसा नहीं हो गया। क्यों?
ए और बी के बीच की डिस्टेंस कितनी है? 1500 किलोमीटर, यानी कि जहाज़ को यहाँ से यहाँ तक जाने में कितनी डिस्टेंस कवर करनी है? 1500 में, राइट। लेकिन ये बोल रहा है ये लेट हो गया। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे मेरा स्कूल है, यहाँ पे मेरा घर है। जब मैं घर से निकलता हूँ नौ बजे, साढ़े आठ बजे, मैं नौ बजे बराबर क्लास में पहुँच जाता हूँ, यानी कि आधा घंटा मुझे लगता है स्कूल पहुँचने में। अब अगर मैं घर से निकल गया 8:45 पे, यानी कि पौने नौ बजे मैं घर से निकला, तो क्या मैं टाइम पे स्कूल पहुँच जाऊँगा? नहीं, आधा घंटा तो लगता है। इसका मतलब मुझे क्या करना है? इसका मतलब मुझे स्पीड बढ़ानी है, तब जाके मैं टाइम पे पहुँच पाऊँगा। जब मैं स्पीड बढ़ाऊँगा तो टाइम कम लगेगा, राइट? कॉमन सेंस की बात है, तब जाके मैं नौ बजे पहुँच सकता हूँ। लेकिन अब मैं टाइम पे, टाइम पे मतलब नौ बजे मुझे पहुँचना है। जब मैं पौने नौ निकल गया और नौ बजे पहुँच गया तो मैं कितना टाइम दूँगा? मैं सिर्फ पंद्रह मिनट दूँगा। कब पंद्रह मिनट दूँगा? पंद्रह मिनट तभी दूँगा जब मैं स्पीड बढ़ाऊँगा, तभी पॉसिबल है। जब मैं यही सिर्फ पंद्रह मिनट दूँगा तब जाके मैं टाइम पे पहुंचूँगा। पहले मैं आधा घंटा देता था, अब मैंने पंद्रह मिनट ही दे दिया। सो इस वाले टाइम और इस वाले टाइम में कितनी डिफरेंस है? पंद्रह मिनट की डिफरेंस, यानी कि जितना लेट मैं अ, निकल गया घर से उतनी ही डिफरेंस है, क्योंकि मैं टाइम पे पहुँच गया। फिर भले ही मैं लेट निकल गया लेकिन मैं टाइम पे पहुँच गया। इसका मतलब डिफरेंस कितनी होगी? पहले जितना टाइम लगता था और अब कितना टाइम लगता है, उनके बीच की डिफरेंस कितनी होगी? उतनी ही होगी जो दिया गया है, राइट। सो आई होप आपको ये समझ आ रहा होगा। सो यही यहाँ पे मैं समझाना चाहता हूँ। दस बजे फ्लाइट को निकलना था और ये फॉर एग्जाम्पल ग्यारह बजे पहुँच जाती, यानी कि इसको कितना घंटा लगता है? एक घंटा इसको लगता है ए टू बी, यानी कि 1500 डिस्टेंस कवर करने में। लेकिन अब कॉन्सेप्ट यहाँ पे यह है कि साढ़े दस से निकल गई, लेकिन फिर भी ये ग्यारह बजे पहुँच गई। साढ़े दस निकल गया लेकिन फिर भी ग्यारह बजे पहुँच गया। इसका मतलब इसको कितना इस टाइम लगा? इसको आधा ही घंटा लगा। पहले अगर ये यूजुअल स्पीड पे चलता तब जाके इसको एक घंटा लगता और ग्यारह बजे पहुँच जाता, लेकिन ये अब लेट निकल गया, लेट निकल गया तब भी ग्यारह बजे पहुँच गया। That mean इसको टाइम कम लगा, आधा ही घंटा दे दिया इसने। ये कब पॉसिबल है? जब इसने स्पीड बढ़ाई होगी, जब इसने स्पीड बढ़ाई होगी। वही लिखा गया है, a plane left 30 minutes later than the scheduled time, and in order to reach the destination 1500 kilometer away in time, it reached the increase the speed to 50 kilometer per hour. So time पे पहुँचने के लिए इसने क्या किया, जो इसकी स्पीड थी S1, इसने इसको 250 एक्स्ट्रा कर दिया, यानी कि इस स्पीड से चलने लगा, तब जाके ये 11 बजे पहुँच गया, यानी कि तब जाके इसको सिर्फ आधा घंटा ही लगा। पहले एक घंटा लग रहा था, अब आधा घंटा लग रहा है। सो पहले वाले टाइम में और दूसरे वाले टाइम में कितनी डिफरेंस है, जितने लेट निकल गए, क्योंकि जो डेस्टिनेशन है, जो एंड टाइम है, एंड टाइम तो दोनों का सेम है। सो एंड टाइम जब दो, दोनों का सेम है तो इसका मतलब डिफरेंस यहाँ पे पता चलेगा हमें। सो डिफरेंस कितनी आ जाएगी, 30 मिनट्स।
थर्टी मिनट्स का ही डिफरेंस। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे एक घंटा लगा, यहाँ पे आधा घंटा ही लगा, तो तीस मिनट का डिफरेंस है, यानी कि आधे घंटे का फर्क है। यही मैं यहाँ पे यूज करूँगा ताकि आपको ये अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा था, इसीलिए। सो, आपको पता है पहले स्पीड मैंने एस वन रखी, पहले स्पीड मैंने एस वन रखी, distance कितनी है, distance दोनों केसेस में पंद्रह सौ है, और टाइम कितना लगता था पहले, सो, वो हम ऐसे ही रखेंगे। सो एस वन में ऐसे रखूँगा। दूसरे केस में क्या है, यह है केस वन। केस टू में क्या है, केस टू में मैं S one plus two fifty लूँगा, क्योंकि मैंने स्पीड बढ़ाई तब जाके मैं टाइम पे पहुँच गया। वही लिख रहा है it increase the speed by two fifty, यानी कि जो पहले स्पीड थी उससे ढाई सौ एक्स्ट्रा। तो distance कितनी थी उस केस में, पंद्रह सौ। सो टी वन किसके बराबर आएगा, D divided by S. T two किसके बराबर आएगा, D divided by S. Simple सी बात है, राइट, क्योंकि speed equal to distance upon time. So time किसके बराबर आएगा, टाइम आएगा distance अपॉन स्पीड। सो पहले केस में टाइम किसके बराबर आएगा, पंद्रह सौ distance है और स्पीड है एस वन। दूसरे केस में क्या है, distance सेम पंद्रह सौ और स्पीड कितनी है, S one plus two fifty, S one plus two fifty. लेकिन मैंने आपको बताया, समझाया ग्राफ पे T one minus T two कितना है, थर्टी मिनट्स, यानी कि पहले टाइम और दूसरे टाइम, पहले तो एक घंटा दस बजे निकल गया, ग्यारह बजे पहुँच जाता, लेकिन अब ये साढ़े दस निकल गए, तीस मिनट लेट निकल गया, फिर भी ग्यारह बजे ही पहुँच गया। तो जब फिर भी ग्यारह बजे ही पहुँच गया, इसका मतलब इसको सिर्फ आधा घंटा लगा, यहाँ पे एक घंटा लग रहा था। तो इस टाइम और इस टाइम में भी डिफरेंस कितनी है, तीस मिनट की, यानी कि आधे घंटे की। वही मैं यहाँ पे यूज करूँगा। सो ये है टी वन, ये है टी टू, ये है टी वन, ये है टी टू। जब यहाँ पे स्पीड ज्यादा है इसका मतलब टी वन टी टू कम होगा, जब ज्यादा स्पीड से चलेगा तो टाइम तो कम ही लगेगा। So T one minus T two कितना है, T one minus T two है थर्टी। टी वन का वैल्यू क्या है, fifteen hundred divided by S one minus T two का वैल्यू क्या है, fifteen hundred divided by S one plus two fifty. ये आपको यूज करना है, ये प्लीज आप याद रखो या स्क्रीनशॉट ले लो। अब मैं इसको मिटा के आगे बढ़ता हूँ। सो, मैंने क्या निकाला, T one minus T two, वो किसके बराबर आएगा, S one divided by sorry fifteen hundred divided by S one minus fifteen hundred divided by S one plus two fifty. वो किसके बराबर है, उनके बीच की डिफरेंस कितनी है, आधा घंटा, आधा घंटा। सो, मैं वन बाई टू आवर लिखूँगा, right. So one by two में घंटों में मैंने कन्वर्ट किया, या आप ज़ीरो पॉइंट फाइव आवर्स लिख सकते हो। अब मैं क्या करूँगा, फिफ्टीन हंड्रेड यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, इसको मैं कॉमन लेता हूँ। जब मैं फिफ्टीन हंड्रेड कॉमन लूँगा, यहाँ पे रहेगा one by S one minus one by S one plus two fifty और ये आ जाएगा वन बाई टू। इसके बराबर ये वन फिफ्टीन हंड्रेड यहाँ पे क्या है, मल्टीप्लाई। जब यहाँ आ जाएगा इस साइड तो ये क्या हो जाएगा, डिवाइड। डिवाइड में टू है तो ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। That means one by S one minus one by S one plus two fifty is equal to one by two into fifteen hundred, वो हो जाएगा तीन हज़ार। अब मैं इसको सॉल्व करूँगा इस वाले को, ये क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके S one plus two fifty और इसको इसके साथ माइनस एस वन और नीचे आ जाएगा एस वन को मल्टीप्लाई करना है S one plus two fifty के साथ और ये किसके बराबर आ जाएगा one by three thousand, right. So ये किसके बराबर आएगा, S one S one cancel हो जाएगा, सो ऊपर रह गया टू फिफ्टी और यहाँ पे थ्री थाउज़ेंड है, राइट। सो अब क्रॉस मल्टीपल करके मैं क्या लिखूँगा, two fifty multiply by three thousand equal to S one, यहाँ पे S one into S one का square plus two fifty S one, ये ऐसे आ जाएगा, राइट। सो ये अब मैं ये वाला पोर्शन इधर ले जाऊँगा और इस साइड क्या रहेगा, इस साइड जीरो रहेगा। सो ये क्या बन जाएगा, S one square plus two fifty S one minus, क्योंकि ये यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे थ्री इंटू ट्वेंटी फाइव जब जीरो होते हैं तो ये सिंपली जब लास्ट में जीरो होंगे, चार जीरो है तो चार जीरो डायरेक्टली लिखो। थ्री इंटू ट्वेंटी फाइव कितना हो गया, सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव और चार जीरो का मतलब क्या है, चार जीरो का मतलब ये है, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ seven five zero multiplied by thousand, ऐसे भी लिख सकता हूँ, तब जाके ये क्या आएगा सेवन फाइव चार जीरो, राइट। सो मैं ऐसे लिखूँगा S one square plus two fifty, two fifty का मतलब क्या है, टू फिफ्टी एस वन का मतलब ये है, इसको बोलते हैं मिडल टर्म स्प्लिट करना, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आता है, थाउजेंड माइनस सेवन फिफ्टी, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा टू फिफ्टी। ये मैं ऐसे लिखूँगा, ये जो टू फिफ्टी एस वन है इसको मैं ऐसे लिखूँगा खोल के, thousand S one minus seven fifty S one, वो किसके बराबर आएगा, टू फिफ्टी एस वन के बराबर आएगा, माइनस सेवन फाइव चार जीरो, सेवन फाइव चार जीरो का मतलब है seven fifty, seven fifty into thousand. So यहाँ से एस वन, यहाँ से एस वन को मैं क्या लूँगा, कॉमन, यहाँ पे बच गया S one plus thousand, right. यहाँ से मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं माइनस सेवन फिफ्टी को कॉमन लूँगा, यहाँ पे बच गया S one plus थाउज़ेंड, क्योंकि सेवन फाइव ज़ीरो इंटू थाउज़ेंड का मतलब है seven five triple zero, seven five zero common निकाला, यहाँ पे थाउज़ेंड निकल गया। सो, इसको बोलते हैं मिडल टर्म स्प्लिट करना। ये हो गया S one minus seven fifty into S one plus thousand equal to zero. So इसका मतलब ये हुआ या तो एस वन सेवन फिफ्टी के बराबर होगा, क्योंकि ये माइनस है यहाँ पे, जब उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, या S one equal to minus thousand, क्योंकि यहाँ पे प्लस है, जब जीरो के उस साइड चला जाए माइनस, लेकिन स्पीड माइनस नहीं हो सकती, स्पीड क्या हो जाएगी एस फिफ्टी, क्योंकि स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकती, इसलिए पॉजिटिव वैल्यू हमें लेना है। तो स्पीड किसके बराबर निकल गया, हमारी यूजुअल स्पीड निकल गई, सो एस वन निकल गया सेवन फिफ्टी। आप इसको फिर से देख सकते हो, मिडल टर्म स्प्लिट मैं ये दिखा रहा हूँ एक थोड़ा लॉन्ग मेथड, एक्चुअल में क्वेश्चन में ऐसे बड़े वैल्यूज नहीं आ सकते, तो middle term split quadratic equation मैंने यूज की। एस वन किसके बराबर आया, सेवन फिफ्टी किलोमीटर के बराबर। अगर आप चेक भी करोगे डिस्टेंस है पंद्रह सौ, अगर मैं यूजुअल स्पीड से चलता मुझे कितना टाइम लग जाता है, सो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव जीरो ज़ा फाइव, वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव टू ज़ा, यानी कि दो घंटे मुझे लगते कब, जब मैं यूजुअल स्पीड सेवन फिफ्टी, क्योंकि यूजुअल स्पीड ही निकालनी थी। अब बोल रहे हैं ढाई सौ अगर हम एक्स्ट्रा ऐड करेंगे सेवन फिफ्टी ढाई सौ, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थाउजेंड। सो पंद्रह सौ डिस्टेंस है, थाउजेंड स्पीड है, दो जीरो दो zero cancel, fifteen divided by five three ज़ा फाइव टू ज़ा, थ्री बाई टू का मतलब है वन पॉइंट फाइव, यानी कि डेढ़ घंटा लगता है। दो घंटा माइनस डेढ़ घंटा, डिफरेंस कितनी ही पॉइंट फाइव आवर की, यानी कि आधे घंटे का फर्क रह गया। यही क्वेश्चन में बता रहा था कि तीस मिनट की डिफरेंस जो हमने देखी थी। सो, अब हम वो वाला भी यूज कर सकते हैं। अब इसका एक और करने का तरीका है, ऐसे क्वेश्चन में आप क्या कर सकते हो, आप डायरेक्टली ऑप्शंस देख सकते हो, आप डायरेक्टली ऑप्शंस देख सकते हो। आप क्या करोगे, आपको पता है डिस्टेंस दी हुई है और स्पीड क्या है, फॉर एग्जांपल आप पहले 720 को यूज करोगे, सो ये फ्रैक्शंस में निकल रहा है, तो फ्रैक्शंस वालों आ, आ, पहले ऑप्शन आपको वो चेक करने हैं जिनमें फ्रैक्शन नहीं होगा, तो ये फ्रैक्शन में पॉइंट्स में निकल रहा है तो इसको छोड़ दो फिलहाल। अगर आप दूसरा वाला यूज करोगे 730, यहाँ पे भी फ्रैक्शन आ रहा है। अगर आप लास्ट वाला यूज करोगे 740, यहाँ पे भी फ्रैक्शन में आ रहा है। आप डायरेक्टली क्या करोगे, आप एक एक करके ये देखोगे, देखो यहाँ पे आपको टू आवर्स आ रहा है, टू घंटे लग गए यहाँ पे। फिर आपको क्वेश्चन में बता रहा है अगर आप ढाई सौ इंक्रीज करोगे तो आप लिखोगे fifteen hundred seven fifty plus ढाई सौ, तो ये हो गया fifteen hundred divided by thousand. तो अब कितना टाइम लग रहा है, वन पॉइंट फाइव। इसका मतलब दोनों की डिफरेंस कितनी है, तीस मिनट की, राइट। सो आप ये यहाँ पे देख सकते हो, ये मैं आपको ग्राफ पे फिर से बताना चाहूंगा।
अगर यहाँ पे निकल जाता 10 बजे, 10 ए एम, और ये पहुँच जाता था टाइम पे 11 बजे, 11 बजे, तो टाइम कितना लगता था? एक घंटा। लेकिन एज पर क्वेश्चन <clears throat> कितना लेट हो गया? आधा घंटा, यानी कि यहाँ पे कितने बज गए? 10:30। यहाँ से यहाँ तक कितना है? 30 मिनट। अब प्लेन या इस टाइम पे निकल गया और यहाँ पे पहुँच गया, लेकिन बराबर 11 बजे ही पहुँच गया। सो साढ़े दस से 11 बजे कितना टाइम है? 30 मिनट। इसका मतलब अब दूसरी बार ये जो दूसरा केस है यह है केस 2, यहाँ पे 30 मिनट लग गए क्योंकि साढ़े दस निकल गए, 11 बजे पहुँच गए, क्योंकि इसने स्पीड इंक्रीज की। लेकिन पहले केस में स-, 10 बजे निकल गया, 11 बजे पहुँच गया, यानी कि एक घंटा। So T one minus T two की डिफरेंस क्या है? 30 मिनट। आप ये यूज कर सक-, करके ऑप्शन यूज कर सकते हो T one minus T two का, T one minus T two का। सो इस तरह के क्वेश्चन इसलिए ला रहा हूं ताकि आपका दिमाग थोड़ा खुल जाए और फिर कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप वो आराम से कर सकते हो। अब दूसरा question, a car covers a certain distance in 4.5 hours. Car ने यहाँ पे फॉर एग्जांपल ए से बी चली गई और इसने चार, साढ़े चार घंटों में ये डिस्टेंस कवर कर ली। डिस्टेंस कितनी है हमें पता नहीं। If the speed is increase, ये केस वन, हम यहाँ पे स्पीड एस वन रखेंगे फॉर एग्जांपल, हमें स्पीड का पता नहीं। If the speed is increase by 5 kilometre per hour, अगर हम स्पीड को बढ़ाएँगे 5 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से, यानी कि दूसरे केस में क्या है, दूसरे केस में स्पीड पहले से 5 ज्यादा है। It would take half hour less to cover the same distance, यानी कि पहले वाले केस से आधा घंटा ये कम लेगा। पहले कितना लेता था 4.5 आवर, दूसरे केस में कितना लेगा, आधा घंटा कम, यानी कि 4 घंटे। तो यहाँ पे कितना टाइम लगेगा, 4 घंटे। सो आप यहाँ पे आपको क्या निकालनी है, find the slower speed of the car. आप ये भी यूज कर सकते हो S one into T one equal to S two into T two. S one क्या है पहले केस में, एस वन एस वन ही रहेगा, टी वन कितना है, टी वन है 4.5 इक्वल टू एस टू क्या है, एस टू है S one plus five, T two कितना है 4। सो आप लिख सकते हो 4.5 S one equal to four S one plus twenty. Four point five S one minus four S one कितना हो गया, zero point five S one equal to twenty. S one किसके बराबर आएगा, twenty divide by zero point five, ये हो गया twenty divide by five into ten, ये हो गया फाइव वन ज़ा फाइव फोर ज़ा फोर्टी, फोर्टी किलोमीटर पर आवर आप निकाल सकते हो। लेकिन मैंने आपको ये बताया कि ये ऐसे नहीं करना है, अगर किसी को प्रॉब्लम हो रहा है वो ऐसे कर सकते हैं। मैंने क्या बताया आपको, क्या दिया हुआ है, पहले लगते हैं 4.5 आवर, दूसरे केस में कितना लगता है? दूसरे केस में आधा घंटा कम, दैट मीन्स 4.5 माइनस 0.5, आधा घंटा कम दैट मीन्स चार घंटे। सो आपको क्या दिया हुआ है? T one is to T two, वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा 4.5 is to four. So S one is to S two क्या निकलेगा? Four is to four point five. So difference कितनी है? 0.5 की। डिफरेंस कितनी है? 0.5 की। जब 0.5 की डिफरेंस है तो एक्चुअल में डिफरेंस कितने की है? पाँच की, क्योंकि स्पीड को इंक्रीज किया पाँच, पहले S1 था, दूसरे केस में S1 plus five है। So S one plus five minus S one कितना है? पाँच की डिफरेंस है। सो, जब S one is to S two किसके बराबर निकला? Four is to four point five, क्योंकि T one is to T two क्या दिया हुआ था? 4.5। सॉरी ये मैं फिर से लिखता हूँ क्योंकि यहाँ पे पेन के साथ कभी प्रॉब्लम हो जाती है। So T one is to T two क्या है? Four point five is to four. इससे मैं S one is to S two निकालूँगा four is to four point five. So ratio में वैल्यू की डिफरेंस क्या है? 0.5। ये रेशियो का डिफरेंस है, लेकिन एक्चुअल में डिफरेंस कितने की है? पाँच किलोमीटर की स्पीड्स के बीच। पहले S1 था, दूसरे केस में S1 plus five था। सो पाँच की डिफरेंस है। इसका मतलब मुझे एक का वैल्यू निकालना है, वो हो जाएगा five divide by zero point five, right. अब मुझे क्या निकालना है? S one. S one का वैल्यू रेशियो में क्या है? चार, लेकिन रेशियो में एक का वैल्यू कितने के बराबर है? Five by zero point five. So चार का वैल्यू किसके बराबर आएगा? मल्टीप्लाई करना है इससे। सो फोर फाइव ज़ा twenty divide by zero point five. Zero point five का मतलब है one by two. So twenty divide by one by two, ये हो गया twenty into two by one, यानी कि चालीस। वही मैं बता रहा था, आपको इक्वेशन यूज करने की जरूरत ही नहीं है। आई होप आपको ये रेशियो का वैल्यू कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है। Okay, Shri X goes to his office by scooter at a speed. यहाँ पे इसका घर है, यहाँ पे इसका ऑफिस है, ऑफिस थोड़ा बड़ा है। सो ये जब जा रहा है स्पीड है थर्टी किलोमीटर पर आवर और रीचेस सिक्स मिनट्स अर्लियर, ये छह मिनट पहले ही पहुँच जाता है, छह minutes earlier. If he goes at 24 kilometre per hour, यानी कि स्पीड कम हो गई, स्पीड कम हो गई तो टाइम ज्यादा लगेगा, लेकिन उस टाइम पे क्या होगा, टाइम किस हिसाब से दिया हुआ है, फाइव मिनट्स लेट। सिंपल सा क्वेश्चन है, दिया गया है कि आपको यहाँ पे T one minus T two निकालना है। आप पहले पॉज करके इसको ट्राई करने की कोशिश करो, फिर आप मेरा कॉन्सेप्ट देख सकते हो। सो सिंपल सी बात है, वही रेशो का कॉन्सेप्ट मैं यूज करूँगा यहाँ पे, ताकि वो S one into T one आपको ज्यादा इक्वेशन लिखने की जरूरत ना पड़े। सो, मैं आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दस बजे निकल रहा है बंदा और इसकी स्पीड पहले केस में क्या है, ये निकल जाता है तीस किलोमीटर पर आवर के हिसाब से।
और ये कब पहुँच जाता है? छह मिनट अर्लियर, यानी कि इसको साढ़े दस, साढ़े दस मैं लिखूँगा, साढ़े दस इसका टाइम है ऑफ़िस का, यानी कि दस बजे घर से निकला और इसका ऑफ़िस का टाइम क्या है? साढ़े दस बजे। या तो मैं ऐसे ही लिखूँगा कि नौ बजे इसको निकलना था, दस बजे इसकी टाइमिंग थी, ताकि फ्रैक्शंस में ना आए समझाने के लिए। जब ये छह बज, छह मिनट अर्लियर पहुँच गए तीस किलोमीटर पर आवर के हिसाब से, तो इसका मतलब ये कितने बजे पहुँच गया? ये नौ बजकर चौवन मिनट पहुँच गया। कॉमन सेंस की बात है, राइट? छह मिनट जब पहले ही पहुँच गए, इसका मतलब क्या है? दस बजे इसकी टाइमिंग थी, लेकिन ये छह मिनट पहले ही पहुँच गया, सो ये नौ बजकर चौवन मिनट पे पहुँच गया। यह है case one, right? Case two में क्या है, अगर ये 24 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चलेगा, ये पाँच मिनट लेट पहुँच रहा है, दैट मीन्स अगर दूसरे केस में 24 किलोमीटर के हिसाब से पहुंचेगा, ये कितने बजे पहुंचेगा? दस बजकर पांच मिनट, क्योंकि पाँच मिनट लेट हो रहा है ये, यहाँ से यहाँ तक डिफरेंस कितनी है? पाँच मिनट की। ये है एक्चुअल टाइम, ये ऑफ़िस टाइमिंग है, ये है जब पहुँच गया पाँच मिनट लेट, सो दस बजकर पाँच मिनट पहुँच गया। पहले केस में कब पहुँच गया? नौ बजकर चौवन मिनट। सो यहाँ से यहाँ तक डिफरेंस कितनी है? छह मिनट की, क्योंकि जब नौ बजकर चौवन मिनट को ऐड करेंगे छह मिनट, तब जाके दस मिनट, ये तो पहले ही पहुँच गया। सो ये है टी वन, टी वन यानी कि नौ बज के चौवन मिनट पहुँचा, दूसरे केस में टी टू दस बजे पहुँच गया। तो अब आप मुझे बता सकते हो टी वन और टी टू के बीच कितना टाइम डिफरेंस है? कॉमन सेंस की बात है, यहाँ से यहाँ तक छह मिनट है, यहाँ से यहाँ तक छह मिनट है और यहाँ से यहाँ तक पाँच मिनट है। इसका मतलब T one minus T two के बीच कितनी डिफरेंस है? ग्यारह मिनट का डिफरेंस है, ग्यारह मिनट का डिफरेंस है। अगर मैं नौ बजकर चौवन मिनट पहुँच गया और दूसरा बंदा दस बजकर पाँच मिनट पहुँच गया, तो ये इनके टाइम के बीच की डिफरेंस कितनी है? ग्यारह minute. So for example common sense की बात है, नौ बजे दोनों निकलते हैं, नौ बजे दोनों निकलते हैं, एक पर्सन एक पर्सन नौ बजे जब निकलेगा तीस किलोमीटर के रफ्तार से, वो नौ बजकर चौवन मिनट पहुंचेगा। उसको कितना टाइम लगा? उसको कितना टाइम लगा? इसको मतलब, इसका मतलब ये हुआ उसको चौवन मिनट लग गई। सिंपल सी बात है, नौ बजे निकल गए, चौवन मिनट में पहुँच गया। ये मैं बोल रहा हूँ कि उसको कितना टाइम लग गया पहुँचने में। दूसरे केस में क्या हो रहा है? दूसरे केस में वो पाँच मिनट लेट पहुँच रहा है, इसका मतलब दस बजे उसको पहुँचना था, यानी कि एक घंटा, एक घंटा, लेकिन वो पाँच मिनट लेट पहुँच गया प्लस फाइव मिनट, यानी कि दूसरे केस में उसको टोटल टाइम कितना लगता है? एक घंटा पाँच मिनट। अगर मैं इसकी डिफरेंस निकालूँगा, एक घंटा और पाँच मिनट कितना हो गया? Sixty five minute.
साठ मिनट और पाँच मिनट, सिक्सटी फाइव मिनट। पहले में चौवन मिनट लगते हैं तो टोटल डिफरेंस कितनी है? ग्यारह मिनट। सो, ये आ, कितने आ, कितना टाइम उसको लग गया ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। आपको सिंपली ये रखना है टाइम ये था पहुँचने के लिए एक बंदा पहुँच गया छह मिनट पहले ही ये पहला केस है पहला केस। ये है ऑफ़िस टाइम ये है टाइम पे पहुँचना चाहे ये दस हो ग्यारह हो बारह हो कुछ भी। जब तीस किलोमीटर की रफ्तार से पहुँच जाता है वो छह मिनट पहले ही पहुँच जाता है यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक कितना कितने मिनट से? पाँच मिनट। ये है टाइम, बराबर टाइम पे पहुँचने के लिए, ये बड़ी लाइन। अब अगर कोई लेट पहुँचता है पाँच मिनट, इसका मतलब इससे आगे बढ़ेगा पाँच मिनट, इससे आगे बढ़ेगा पाँच मिनट। सो यहाँ से लेके यहाँ तक कितना टाइम है? ग्यारह मिनट। सो इसका मतलब उनको टाइम पहुँचने में अगर ए को कोई कुछ टाइम लगा, बी को कुछ टाइम लगा, उनके T one minus T two कितना आ रहा है? ग्यारह मिनट। कितना आ रहा है? ग्यारह मिनट। सो अब हमें पता है, हमें क्या पता है? हमें पता है T one minus T two की डिफरेंस कितनी है? ग्यारह मिनट्स की। अब हम यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है? स्पीड। पहले एस ए इज़ टू या मैं लिखूँगा S one is to S two क्या दिया? पहले केस में थर्टी किलोमीटर है, दूसरे केस में चौबीस किलोमीटर है। एस वन एस टू से मैं क्या निकाल सकता हूँ? T one is to T two, simple सी बात है, ये निकलेगा twenty four is to thirty. So ratio में डिफरेंस कितने की है? छह की। लेकिन एक्चुअल में वो डिफरेंस कितने की है? ग्यारह की। दैट मीन्स एक की छह की, छह का वैल्यू है ग्यारह, रेशियो में एक का वैल्यू कितने का आएगा? ग्यारह बाई छह। सो मुझे क्या निकालना है? The distance of his office. सबसे पहले मैं क्या निकालूँगा? मैं निकालूँगा सबसे पहले ये टी वन, या मैं स्पीड भी निकाल सकता हूँ। पहले मैं, मुझे जो दिया गया होगा वो मुझे निकालने की ज़रूरत है नहीं, मैं वही निकालूँगा जो नहीं दिया। सो मैं टाइम निकालूँगा। टी वन क्या है? टी वन है चौबीस, चौबीस इंटू ग्यारह बाई छः, छः वन सिक्स वन जा सिक्स फोर जा, सो फोर्टी फोर। उसको कितना निकल रहा है? फोर्टी फोर मिनट्स, क्योंकि ग्यारह मिनट्स में निकाला मैंने। सो फोर्टी फोर मिनट्स निकलते हैं और इसको मैं कन्वर्ट करूँगा किसमें? आवर्स में, क्योंकि किलोमीटर दिया गया है इसलिए मुझे आवर में निकालना है। और यहाँ पे स्पीड भी किलोमीटर पर आवर है। सो यहाँ पे मुझे निकालना था ग्यारह बाई सिक्सटी मिनट लिखना था मुझे, फिर मुझे सिक्स भी लिखना था। सो ये मैं अब भी कर सकता हूँ, no problem with that. So इसका मतलब क्या है, मेरा क्या आ गया, मेरा आ गया यहाँ पे 44, 44 मिनट्स। लेकिन अगर मैं इसको क्या निकालूँगा 60 में, और ये है टाइम, टाइम को अगर मैं स्पीड के साथ मल्टीप्लाई करूँगा मुझे आ गया डिस्टेंस, स्पीड, डिस्टेंस स्पीड कितनी है थर्टी, एस वन के साथ थर्टी वन जा थर्टी टू जा टू वन जा टू टू जा फोर टू टू जा four, so twenty two kilometre per hour आएगा। सो, मैंने पहले क्या निकाला, मैंने पहले डिफरेंस इन टाइम निकाला। Difference in T one minus T two जब निकाला वो था ग्यारह मिनट।
ग्यारह मिनट को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ ग्यारह बाई सिक्सटी आवर, राइट। अब आपकी मर्जी है। So S one is to S two कैसे दिया गया है, thirty is to twenty four. So इससे मुझे निकलेगा T one is to T two as twenty four is to thirty. So ratio में डिफरेंस है छह की। जब रेशो में डिफरेंस है छह की, सो उसका एक्चुअल वैल्यू क्या है घंटों में, ग्यारह बाई सिक्सटी। सो एक का वैल्यू किसके बराबर आएगा, ग्यारह by six into sixty. So अब मुझे एक का वैल्यू निकल गया, मुझे चौबीस का वैल्यू निकालना है। चौबीस का वैल्यू क्या आएगा, चौबीस का वैल्यू आएगा ग्यारह by six into sixty. Simple सी बात है, सिक्स वन जा सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ये आएगा फोर्टी फोर बाई सिक्सटी, जो मैं लास्ट में भी कर सकता था, राइट। ये मैंने ताकि रिपीट हो जाए इसलिए मैंने ये फिर से किया। सो, हमें पता है distance is equal to speed into time. So मैंने टी वन निकाला, टी वन जब निकाला तो इसके साथ एस वन का एस वन ही मल्टीप्लाई करूंगा, राइट। थर्टी वन जा थर्टी टू जा टू वन जा टू टू जा टू टू जा ट्वेंटी टू किलोमीटर पर आवर। यहाँ पे अब आपको फायदा हो रहा होगा कि किस तरह से रेशो का वैल्यू, अ, हमें फायदा देता है। If a student walks from his house to a school at 5 kilometer per hour, he is late by 30 minutes. However, if he walks 6 kilometer, he is late by 5 minutes. Same question है, अब आपको ये खुद से करना है ताकि आपको भी प्रैक्टिस हो जाए। दूसरा कॉन्सेप्ट इसमें है एवरेज DISTANCE। फॉर एग्जाम्पल कोई, अ, बंदा चल रहा है, अ, आपको याद रखना है average speed is equal to total distance upon total time. आपको ये नहीं रखना for example A to B कोई बंदा चल रहा है 20 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से, फिर बी टू सी चल रहा है वो 40 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से, फिर सी टू डी चल रहा है वो 2 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से। आप अगर आपको एवरेज स्पीड निकालनी होगी आप लिखोगे 20 plus 40 plus 2 divide by 3, इसका मतलब आपने गलत किया। सो एवरेज स्पीड का सिंपल सा मीनिंग है कि आपको हमेशा टोटल DISTANCE निकालनी है और टोटल टाइम निकालना है, उनको डिवाइड करके आपको एवरेज स्पीड निकलेगी। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं और फिर आप खुद भी ट्राई कर सकते हो। इससे related question number 1, A boy rides his cycle 10 kilometer at an average speed of 5 kilometer per hour and again travels 5 kilometer at an average speed of 10 kilometer per hour. His average speed for the entire journey is. So पहले केस में DISTANCE 1 कितनी है, 10 किलोमीटर, स्पीड कितनी है 5 kilometre per hour. So time कितना लगेगा, हमें पता है speed is equal to distance upon time, इसका मतलब time is equal to distance बटा speed. So D one by S one, D one कितना है 10, एस वन कितना है 5, इसका मतलब टाइम कितना निकलता है 10 घंटे, राइट, क्योंकि यहाँ पे किलोमीटर पर आवर है, यहाँ पे किलोमीटर, तो आवर्स में टाइम निकलेगा। दूसरे केस में क्या है, डी टू क्या है 5 किलोमीटर, और एस टू क्या है? Ten kilometre per hour. So T two क्या निकलेगा? टी टू निकलेगा D two by S two, five by ten, इसका मतलब वन बाई टू आर या zero point five hour. So total distance कितनी है? D one plus D two, ten plus five. So D one plus D two divided by T one plus T two कितना है? ये है average speed. D one plus D two है टेन प्लस फाइव और T one plus T two पहले केस में दो घंटे लगते हैं, दूसरे केस में ढाई घंटे लगते हैं, यानी कि आधा घंटा लगता है, दो प्लस आधा। तो ये हो गया पंद्रह डिवाइड बाई ढाई, ये हो गया पंद्रह divided by two five into ten, क्योंकि डिवाइड बाई टेन वो ऊपर चला जाएगा। फाइव थ्री जा फाइव फाइव जा फाइव वन जा फाइव टू जा थ्री टू जा सिक्स किलोमीटर पर आवर। ऐसे आप क्वेश्चन कर सकते हो। आई होप ये उतना ज्यादा रॉकेट साइंस यहाँ पे नहीं है। टोटल डिस्टेंस निकालनी है स्पीड और टाइम का, वही कॉन्सेप्ट यूजर है, speed is equal distance upon time. मैंने उसके बगैर कुछ यूज ही नहीं किया अभी तक। बाकी मैंने सिर्फ एक कॉन्सेप्ट आज यहाँ पे दिखाया, रेशो का कॉन्सेप्ट, वो उसको भी मैंने किससे किया, इक्वेशन से भी किया, लेकिन मैंने आपको टाइम बचाने के लिए बताया। यहाँ पे देखो, a person travels 600 kilometer by train at 80 kilometer per hour. Distance निकाल रहा है 600, यानी कि D1 is equal to 600 और स्पीड कितनी है 80 किलोमीटर पर आवर। टाइम उसको कितना लगेगा 600 डिवाइड बाई 80, यानी कि 60 डिवाइड बाई 80, ये हो जाएगा 30 बाई चार, ये हो जाएगा thirty by four, two to जा फोर, टू फिफ्टीन जा, ये हो गया फिफ्टीन बाई टू, ऐसे ही लिखूंगा मैं फिलहाल। दूसरे केस में क्या है, 800 kilometre by ship, so D two है 800, ये ऐसे लिखने की इसको डायरेक्टली करना है, डी टू वी टू आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, ये मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। एस टू कितनी है 40, सो टी टू कितना निकलेगा एट हंड्रेड डिवाइड बाई चालीस, जीरो जीरो कैंसल, चार ये हो जाएगा 20। घंटों में बात चल रही है, ये है आर, ये है बी आर है। तीसरा केस क्या है, 500 kilometre by aeroplane at 400, so distance है डी थ्री है 500 और स्पीड कितनी है 400 kilometre per hour. So T three कितना निकलेगा 500 बाई 400, that means five by four hour, right. और लास्ट केस क्या है 100 किलोमीटर, यानी कि D four is equal to hundred kilometre, S four is equal to पचास kilometre per hour. So T four कितना निकलेगा D four by S four, यानी कि हंड्रेड बाई पचास, यानी कि दो घंटे, राइट। सो अब हमें पता है, आपको लिखने की जरूरत ही नहीं, आप डायरेक्टली कर सकते थे D one, D two, D three and D four. So total distance कितनी है 600 प्लस 800 प्लस 500 प्लस सौ। और टाइम हमने कैसे निकाला? D one by S one D one by S one पहले केस में छह सौ और अस्सी, ये क्या निकल गया? ये निकल गया साठ बाई, ये निकल गया साठ बाई ए, साठ बाई आठ, दो चुका दो तीसे दो दूने दो पंद्रह, यानी कि पंद्रह बाई टू प्लस, ये हो गया पंद्रह बाई टू का मतलब है सेवन पॉइंट फाइव, राइट। दूसरे केस में ये हो गया बीस, तीसरे केस में 500 डिवाइडेड बाई 400, ये हो गया पांच बाई चार, पांच बाई चार का मतलब है four zero zero, four, sorry four one ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर फाइव ज़ा वन पॉइंट टू फाइव, और तीसरे केस में टू निकल गया। सो ये हो गया आठ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, दो हजार, दो हजार डिवाइडेड बाई बीस प्लस दो हो गए बाईस, बाईस और सात हो गए twenty nine, twenty plus two twenty two plus seven twenty nine, twenty nine plus one हो गया थर्टी, थर्टी प्लस आधा और पॉइंट टू फाइव, ये हो गया seven five. So twenty seven twenty nine thirty point seven five, ये आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हो। Two thousand divided by three zero seven five divide by hundred आएगा, सो हंड्रेड ऊपर चला जाएगा, राइट। मैंने आपको ये दिखाया है कैसे करना होता है। सो अब पांच यहाँ पे जीरो यहाँ पे आराम से कटेगा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा twenty, five zero zero, five zero zero. So sixteen, उसके बाद किससे कटेगा? uh, इसके बाद अगर हम देखेंगे ये कटेगा किससे, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव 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 ज़ा ट्वेंटी, यहाँ पे गलत हो गया सिक्स वन फाइव, और फिर से पाँच से कटेगा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव जीरो जीरो, इसका मतलब ये आ गया eight thousand divided by one two three. So one two three पहले ही करूंगा मैं छः से, ये हो गया सिक्स थ्री ज़ा eighteen, twelve, thirteen, seven, seven thirty eight. So ये हो गया सिक्स और ये हो गया जीरो, राइट। टेन में से एट गए टू, नाइन में से थ्री गए सिक्स, सिक्सटी टू और ऊपर से जीरो, या अगर हम साठ भी लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे जीरो आ जाएगा तो सिक्स टू जीरो आ जाएगा, राइट। आई थिंक यहाँ पे अब पाँच से हो जाएगा, पाँच से। सो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन, इलेवन, फाइव ज़ा फाइव सिक्स। सो यहाँ पे क्या आएगा फाइव। सो इसका मतलब क्या आ गया, जब एट थाउजेंड को हमने डिवाइड किया वन ट्वेंटी थ्री से तो ये क्या आ गया, क्वोशेंट यहाँ पे लिखा जाता है, जिससे डिवाइजर होता है वो नीचे लिखा जाता है और जो रिमाइंडर आता है वो ऊपर लिखा जाता है, ऐसे मिक्स्ड फ्रैक्शन लिखा जाता है। एग्जामिनेशन में जिसमें दिया गया होगा वो आप यूज कर सकते हो। सो यह है एवरेज स्पीड करने का तरीका। यहाँ पे भी आप ये क्वेश्चन देख सकते हो। सो, फिर से मैं बताता हूँ। A train covers a distance of 3584 in two days. Total distance यहाँ पे ऑलरेडी दी हुई है। कितनी? 3584 किलोमीटर। टोटल टाइम भी दिया हुआ है। कितना है? Two days and eight hours. अब घंटों में निकालना है, क्योंकि यहाँ पे घंटों की बात चल रही है। टू डेज़ का मतलब है चौबीस प्लस चौबीस घंटे और फिर एट घंटे। ये कितना हो गया? चौबीस चौबीस हो गया फोर्टी एट प्लस एट, ये कितना हो गया? फिफ्टी सिक्स घंटे टोटल लगते हैं। पहले केस में क्या है? One four four zero kilometre on first day. So पहला दिन केस वन में क्या है? एस वन कितनी निकालता है? वन फोर फोर ज़ीरो और उसमें जो टाइम निकालता है एक घंटा, यानी कि चौबीस घंटे लगाता है। दूसरे केस में कितना डिस्टेंस कवर करता है? One six zero eight kilometre और टाइम कितना देता है? दूसरे दिन में। दूसरे दिन मतलब पूरे दिन में, यानी कि चौबीस घंटे। तो टोटल डिस्टेंस अभी तक इसने कितनी कवर की? 3048। अभी कुछ बाकी, क्योंकि टोटल डिस्टेंस कितनी है? 3584। तो अभी कितनी बची है? 3584 माइनस 3048, राइट? सो 743। इसका मतलब अभी इसको 536 किलोमीटर अभी भी निकालने हैं, क्योंकि 3048 ही निकाले हैं। टोटल डिस्टेंस कवर करनी है 3584। दो दो दिनों में इसने 3048 कवर किए। अब टोटल अब कितनी डिस्टेंस कवर करनी है इसको? 536, वही बोल रहा है। सो, अब हमें ये भी पता है दो दो दिन चले गए। अब टोटल टाइम इसको कितना लगता है? दो दिन आठ घंटे। दो दिन चले गए, अब टोटल टाइम कितना बचा? आठ घंटे, राइट? सो इसका मतलब जो एस थ्री है 536, उसको टाइम कितना लगता है? उसको टाइम लगता है आठ घंटे। सो हमें सिंपल सी बात है, यह है डी थ्री, एस थ्री किसके बराबर आएगा? D three by S three, five thirty six divide by eight, right? So eight six forty eight seven fifty six, eight six forty eight, eight eight seven fifty six. So speed कितनी है? Sixty seven kilometre per hour, क्योंकि यहाँ पे डिस्टेंस हमने डिफरेंस से निकाली और टाइम कितना बचा? आठ घंटे। ये है कब स्पीड, जो तीसरा पार्ट ऑफ़ डिस्टेंस इसने निकाला उसकी स्पीड क्या है? 67 किलोमीटर पर आवर। क्वेश्चन क्या है? By how much does the average speed of train for the remaining part of journey, जो कि रिमेनिंग पार्ट कितना था? 536, उसमें स्पीड है कितना देता है? उसमें किस स्पीड से चलता है? 67 kilometre per hour, differ from that of entire journey. अब हम एंटायर जर्नी की स्पीड देखेंगे। एंटायर जर्नी की स्पीड किसके बराबर होती है? Total distance divide by total time. Total distance क्या है? 3584। टोटल डिस्टेंस ये है। टोटल टाइम कितना लगता है? 56।
सो, जब आप देखोगे three five eight four and fifty six के बीच, अब आप दो से काटोगे, दो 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 अठे, टू वन ज़ा टू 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 ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, सॉरी टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू नाइन ज़ा एटीन, टू टू ज़ा फोर, सो वन सेवन नाइन टू। फिर मैं काटूँगा किससे, टू वन ज़ा टू फोर ज़ा एट, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। सो अब अगर मैं फोर्टीन से काटूँगा ये हो जाएगा एट नाइन सिक्स को फोर्टीन से काटना है, ये मैं काटूँगा फोर्टीन सिक्स ज़ा सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर एटी फोर, फोर्टीन थ्री ज़ा, सॉरी फोर्टीन फोर ज़ा, फोर्टीन फोर ज़ा fifty six. So average speed of entire journey कितनी है, सिक्सटी फोर किलोमीटर पर आवर। और जो लास्ट वाला पार्ट है डिस्टेंस वो कितना है, sixty seven kilometre per hour. Difference कितनी है, तीन की डिफरेंस है, तीन किलोमीटर पर आवर की डिफरेंस है इंक्रीज, यानी कि एवरेज स्पीड से ये तीन किलोमीटर मोर चल रहा है। सो ऑप्शन नंबर वन आएगा, ऑप्शन नंबर वन आएगा इसका आंसर। एवरेज स्पीड जो हमने निकाली, एवरेज स्पीड दोनों केस में निकाली, ये एंटायर जर्नी, एंटायर जर्नी की एवरेज स्पीड किसके बराबर आएगी, total distance by total time. Total distance already दिया हुआ है three five eight four, total time है दो घंटे आठ, दो दिन आठ घंटे, दो दिन का मतलब है चौबीस, फोर्टी एट घंटे एंड आठ घंटे, वो हो गया छप्पन घंटे। जब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाता है सिक्सटी फोर। और जब लास्ट वाला पार्ट है, लास्ट वाला पार्ट हमने निकाला फाइव थर्टी सिक्स डिवाइड बाई आठ घंटे, वो निकलता है सिक्सटी सेवन। तो डिफरेंस है तीन की, यानी कि ये तीन, अ, तीन किलोमीटर पर आवर ज्यादा से चल रहा है। आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा कि कितना इजी है और कितने आसानी से आप ये क्वेश्चंस कर सकते हो। तो आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, आपके, आपको थोड़ा आइडिया आया होगा कि किस तरह से हम टैकल करने हैं क्वेश्चंस। और जब आप नए नए क्वेश्चंस देखोगे, नए नए तरीके के क्वेश्चंस, आपके दिमाग की थोड़ी बहुत और ज्यादा जो ब्रेन वॉशिंग होगी, जो आपने याद रखा है वो मिट जाएगा और आपको थोड़ा एक नया आइडिया आएगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है। सो प्लीज यहाँ पे पॉज करके आप इन क्वेश्चंस को प्लीज ट्राई करो घर में, बहुत ज्यादा फायदा होगा आपको। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आएगी इन क्वेश्चन में करने में, आप कमेंट सेक्शन में जाके लिख सकते हो कि ये क्वेश्चन हमें दिखा दो। So thank you so much. Video को जितना हो सके लाइक और शेयर कीजिए, क्योंकि जितना आप इसको शेयर करोगे, सब्सक्राइब करोगे, उतना ज़्यादा हमें मोटिवेशन मिलता है और आपको ज़्यादा फायदा होगा। और हमें ये भी ज़रूर बताएँ कमेंट सेक्शन में कि आपको समझ आ रहा है, नहीं आ रहा है, कहाँ पे प्रॉब्लम है, वो हम दूर करने की कोशिश करेंगे। Thank you so much guys. I hope this was very useful for you, and I hope you are going to share it and you are going to subscribe to my channel. Thank you so much.